हाई वेलकम टू मेगनास फूड मैजिक और आज बनाते हैं सूपर हल्दी दल्या की खिचुड़ी और ऐसी और भी हल्दी रेसिपीज के लिए सब्सक्राइब जरूर कीजेगा और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा तो शुरू करते हैं मैं इसके अंदर डाल रही हूँ 2 टेबल स्पून ओईल और मैं डाल देती हूँ 1 टेबल स्पून घी इसके अंदर यहां पर मैंने डल्या को प्री सोक करके रखा है पहले ही मतलब इसको मैंने 3-4 गंटे पहले ही बिगा दिया था और सोक किया हुआ राइस है तो जैसे ही तेल गरम हो जाता है मैं इसके अंदर डाल रही हूँ यह बारीक कटा हुआ गार्लिक और डालती हूँ थोड़ी सी ग्रीन चिली अब मैं इसके अंदर डाल देती हूँ half a teaspoon हिंग अब मैं इसके अंदर डेर सारे vegetables डालने वाली हूँ Actually, आप इसके अंदर कोई भी vegetables डाल सकते हैं, जो भी अपके फ्रिज में पढ़ाओ अब मैं डालूँगी इसके अंदर ये प्यास मेरे पास यहाँ पर गाजर है, मैं ये गाजर डाल देती हूँ अब जाएगा कुछ बेंस, हरे मतर ये सूपर हल्दी खिचड़ी होती है, इसमें धेर सारे vegetables जाते है और दलिया तो हल्दी है ही, और ये डालेंगे कुछ गोबी और मेरे पास शिमला मिर्च भी पड़ी हुई है, तो ये जाएगी शिमला मिर्च सबकुछ मैंने अप्रॉक्सिमिटली वन टू टू टेबल स्पून लिया हुआ है और इसको हम मिक्स कर देते हैं और अब डालते हैं सारे सुखे मसाले इसके अंदर जाएगा वन टी स्पून हल्दी और जाएगा कुछ कश्मीरी चिली पावडर मिक्स कर देते हैं रोज सुबे सुबे वही जो दलिया हम खाते हैं दूद के अंदर पका के वो बहुत बोरिंग हो जाता है कभी आप दलिया को इस तरह से खा के देखिए बहुत ही टेस्टी बनता है अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ ये दलिया ये एक कप दलिया है जिसको प्री सोक करके रखा हुआ है और इसके अंदर जायेगा ये हाफ कप चाबल है इसको भी प्री सोक करके रखा हुआ था और एक कर देते हैं मिक्स अब मैं डाल देती हूँ नमक और इसके अंदर मैं डाल देती हूँ यह approximately one and half cup जितना पानी इसको बस से last stir कर देते हैं एक पार और अभी मैं इसमें अंदर थोड़ा से धनिया डाल दूँगी और थोड़ा से धनिया हम उपर से डालेंगे और बस इसको धकन लगाके पकने देते हैं यह तीन विसल तक पक्के रेडी हो जाएगा कुकर ठंडा हो चुका है चलिए देखते हैं कि हमारी हल्दी दलिया खिचडी कैसी पकी है वाव दलिया खिचडी इस लुकिंग अपसिलूटली यम चलिए इसकी प्लेटिंग कर देते हैं मैं यह एक बोल ले लेती हूँ और उसमें खिचडी को निकाल देते हैं दलिया इतना टेस्टी भी हो सकता है यह आप जब यह खिचडी बनाएंगे ना तब आपको पता चलेगा और इसके उपर बस मैं रग देती हूँ थोड़ा सा फ्रेश धनिया तो लीजिये तयार है सूपर हल्दी दलिया खिचडी